तो हेलो फ्रेंड्स, आज हम फिर से एक नई रेसिपी के साथ हाजिर हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है मैदा। ये मैंने 1 कप भर के मैदा लिया है। आप अपने नाप के हिसाब से ले सकते हो जितना आपको बनाना है। तो यहाँ पे मैं 2 कप का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो मेरा 1 कप हो गया, ये दूसरा कप हो गया। अब चलिए हम इसमें डालते हैं थोड़ा सा नमक। नमक हमें यहाँ ज़्यादा नहीं, हल्का ही डालना है। और ये हो गया नमक डाल करके। अब चलिए इसमें हम डालते हैं थोड़ी सी अजवाइन, ये मैं ले ली हूँ। अब इसको हम क्या करेंगे, क्रश करके डालेंगे ताकि ये अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाए। तो चलिए इसको हमने क्रश कर लिया और इसको हम डाल देंगे और अब ऐसे मिक्स कर लेंगे। अगर आपको एकदम कुरकुरा सा बनाना है तो आप यहाँ पे मोइन भी दे सकते हो, पर मैं ये सॉफ्ट वाला बना रही हूँ, इसके लिए मैं मोइन नहीं दे रही हूँ। तो अब चलिए इसमें पानी डाल करके मैं इसका आटा गूंथ लेती हूँ। जैसे हम बनाते हैं तो वैसे हम मैदे का आटा गूंथ करके ले लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा आटा गूंथ के तैयार हो चुका है। अब इसको हम क्या करेंगे, ऐसे ही रख देंगे ढक करके। अगर आपको कपड़े से ढकना है तो कपड़े से ढक दीजिए, नहीं तो आप ऐसे प्लेट से भी ढक के रख सकते हो। तो चलिए इसको साइड में रख दें। अब यहाँ पे मैंने 2 बड़े साइज़ के उबले आलू लिए, एक छोटा साइज़ का है। तो ये मैंने उबले आलू लिए हैं। अब इसको मैं चम्मच की मदद से मैश करूँगी, नहीं तो ये क्या है कि गर्म है ना, तो इसके लिए जलने लगेगा हाथ। तो ये हमारा मैश करके हो चुका है। अब चलिए इसमें हम कुछ मसाले ऐड करते हैं। तो यहाँ पे मैं लहसुन और मिर्ची कूट करके ली हूँ और इसको मैंने डाल दिया। मैं कोई भी चीज़ बनाती हूँ उसमें सबसे पहले मैं लहसुन और मिर्ची को कूट के ही डालती हूँ। इससे क्या होता है, हमारे मुंह में खड़ी मिर्ची का स्वाद नहीं आता है, तो इसके लिए मैं डालती हूँ। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी चाट मसाले, ये आधे चम्मच के बराबर है, मैंने ये डाल दिया है। अब इसमें मैं डालूँगी थोड़ी सी, ये देखिए यहाँ पे काला नमक डाल रही हूँ। ये थोड़ा ही डाल रही हूँ क्योंकि मैंने सफ़ेद नमक भी डाला है। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ ये हल्दी पाउडर थोड़ा सा, और इसमें मैं गरम मसाले, और अगर आपको ज़रूरत है तो यहाँ पे मिर्ची पाउडर भी डाल दीजिए, पर मैं नहीं डालूँगी क्योंकि मैंने कूट करके डाला है। अब ये धनिया पाउडर हो गया। अब ये सारे मसाले हमने डाल दिए हैं। इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके इसका हम अच्छे से डो बनाएंगे। मैं यहाँ कोई भी कॉर्नफ्लावर का यूज़ नहीं की हूँ और कुछ भी नहीं, बस मैं ऐसे ही आलू में बना रही हूँ। तो ये थोड़ी सी हरी धनिया हमने डाल दिया है और इसको हम मिक्स कर देंगे इस तरह से और मिक्स करके साइड में रख देंगे। तो चलिए हम दूसरी तैयारी अब कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने जो मैदा गूंद करके रखा था अब उसको चेक करते हैं। तो ये देखिए हमारा थोड़ा अगर टाइम हो जाता है तो ये फूक जाता है, तो इसको मैंने थोड़ा सा मसल लिया था। अब हाथों में तेल लगा करके इसको हम लोई बना लेंगे।
और लोई बना करके इसकी हमें बनानी है रोटियां। तो चलिए लोई पहले बना लेते हैं, गोल गोल करके, हाथों की मदद से हो या आप अपने चकले पे भी बना सकते हो, आपको जैसे जमे वैसे बना लीजिए। तो चलिए इसको बना लेती हूँ। और ये मैंने चकला लिया है। अब इसके ऊपर हम रख करके इसकी रोटी बना ले लेंगे। जितना बड़ा हमारा चकला है उतना बड़ी हमें रोटी बना करके ले लेना है। तो ये देखिए ऐसे इसको हमें बेल करके लेना है। तो यहाँ पे हमारी देखिए बेल करके हमने पूरा ले लिया है। अब आपके पास या तो छोटी कटोरी हो या तो आपके पास कोई छोटा ग्लास हो, बस उसके छोटा मुंह होना चाहिए, बाकी कुछ नहीं। रिंग भी रहेगा कोई छोटा तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे देखिए मैं दोनों आइडिया आपको दिखा रही हूँ, ऐसे रखना है। तो मैं यहाँ पे कटोरी रख दे रही हूँ और रख करके इसको मैं अब जो हमने स्टफिंग बनाया है आलू का, इसके ऊपर हम साइड साइड से लगा देंगे। ये देखिए इसको आपको जमे तो हाथ की मदद से, नहीं जमे तो आप चम्मच की मदद से इसको साइड साइड से पूरे चारों तरफ हमें घुमा करके इसको लगा लेना है। तो चलिए इसको लगा लेते हैं। अब ये हमारा देखिए लग करके तैयार हो चुका है। अब हम क्या करेंगे कि इसको कट लगाएंगे। तो हम ऐसे नहीं, हमें इसे कटोरी को निकालना है और इसको बीच सेंटर में से हमें यहाँ कट लगाना है। तो ये देखिए मैंने चाकू से कट लगा करके ले लिया है। अब इसको हम क्या करेंगे, ऐसे इसको फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए ऐसे हम। और हाँ, एक बात का आप ध्यान रखना कि आप बनाना तो इसको आटे में मत बेलना, नहीं तो क्या होगा कि हमारा चकले पे ये चपक जाएगा। तो इसके लिए हमें तेल से ही इसकी रोटियां बेलनी है और बेल करके ऐसे स्टफिंग लगाना है। तो ये देखिए बहुत इजीली से ये निकल जाएगा। तो बिल्कुल ऐसे ही आप तैयार कर सकते हो। ये देखिए, और ऐसे ही हम सारा अपना बना करके ले लेते हैं। तो ये देखिए बहुत ही ईजिली से, और इसको आप चिपका देना, नहीं तो क्या होगा कि फ्राई करते टाइम हमारा ये निकल जाएगा। तो चलिए ये हो गया। अब ये मैं तीसरा वाला भी दिखा दे रही हूँ। ये देखिए हमारा बन करके तैयार हो चुका। अब चलिए इसको हम जितना हमारा है सारा बना करके हम ले लेते हैं पहले। तो यहाँ पे देखिए मैंने बना करके ले लिया है, इस पे भी इतना भरा हुआ है और यहाँ पे भी है, और मैंने थाली में भी रखा है। ये सारा मैंने बना करके पूरा ले लिया है। अब चलिए इसको हम फ्राई करते हैं। तो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे तेल चढ़ाया है और तेल मेरा यहाँ पे पूरा गर्म नहीं है। इस बात का भी आप ध्यान देना कि तेल थोड़ा हमारा मीडियम गर्म हो जाना चाहिए, तब इसको हमें डालना, नहीं तो क्या होगा कि ये खुल जाएगा। तो इसके लिए थोड़ा सा मैं रुक के थोड़ा सा मीडियम गर्म हो गया तो इसको मैंने डाला, तो ये बहुत अच्छे से सिकने लगा। तो इसको अभी हम टच नहीं करेंगे, ये जब तक थोड़ा सा अपने से ऊपर आ ना जाए वैसे हमें इसको छोड़ देना है फ्राई होने के लिए। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मेरा फ्राई हो चुका है। मैंने इसको उलट पलट करके फ्राई किया और ये देखिए हमारा फ्राई करके कैसे तैयार हो चुका है। अब इसको हम पूरा निकाल करके कढ़ाई में से ले लेंगे और ऐसे ही हम अपना पूरा डाल के फ्राई कर लेंगे। और इसको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा पकने में, क्योंकि हमने रोटी बेल करके बनाया है तो इसको पकने में टाइम नहीं लगेगा। तो चलिए इसको भी डाल करके हम ऐसे ही पूरा फ्राई करके ले लेते हैं। और वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए। और चलिए अभी हम पूरा अपना बना करके दिखाते हैं आपको। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमारा बन करके तैयार हो चुका है ये नाश्ता आलू और मैदे का। आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा? और इसको देखिए मैंने लाल चटनी ली है, ये टमाटो सॉस है, और ये मैंने ग्रीन चटनी ली है, ये हरी मिर्ची की चटनी है। आप किसी से भी इसको एंजॉय कर सकते हो, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करना। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। और पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। Tata, bye bye.